तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं और आज की क्लास में क्लास ग्यारहवीं का Ganit Prashnavali 2.2 को सॉल्व करेंगे। ये बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, सारे क्वेश्चन आपको समझ में आने वाला है। पहला प्रश्न है कि मान लीजिए कि ए बराबर एक दो तीन डॉट डॉट चौदह तक दिया गया है, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, और आर मतलब क्या होता है, संबंध। आर जो दिया है x y such that three x minus y बराबर जीरो दिया है, जहाँ एक्स वाई का जो मान होगा वो हमारे इस ए में बिलोंग करेगा। द्वारा एक से ए का एक संबंध आर लिखिए, प्रत्येक प्रांत, सहप्रांत और परिसर ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ क्वेश्चन है, ए दिया है और एक संबंध दिया है, जो एक्स वाई का मान रखना है वो हमारा ए में बिलोंग करना चाहिए, मतलब एक से चौदह के बीच में ही एक्स वाई का मान आना चाहिए, अलग नहीं। आपसे कहा है कि ए से ए में एक संबंध बनाइए, ठीक है। उसके बाद आपको मेन क्वेश्चन ये है कि इसका प्रांत बताइए, सहप्रांत बताइए और परिसर बताइए। आइए हम इस प्रश्न को बनाते हैं। ये प्रश्न बहुत आसान है, बस ध्यान से आप लोग देखिएगा, ठीक है। सबसे पहले जो हमें दिया रहता है उसको लिखेंगे, ठीक है। डाल लीजिए हेडिंग में Prashnavali 2.2। पहला प्रश्न, ठीक है, क्या है भाई, ए बराबर दिया है, यहाँ लिखेंगे सॉल्यूशन, ए बराबर दिया है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है। ए का मान हमारा ए दिया है, बीच में डॉट डॉट था, मतलब बीच में सारे नंबर मैंने लिख लिया, ठीक है। अब इसमें क्या दिया है, एक संबंध दिया है आर, आर बराबर दिया है कि x comma y such that three x minus y बराबर जीरो, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसी के हेल्प से इस प्रश्न को मैं बनाने जा रहा हूँ। ये थ्री एक्स माइनस वाई बराबर जीरो है, यदि आप थ्री एक्स माइनस वाई बराबर जीरो है तो आप इसको क्या करो, ये माइनस वाई का माइनस वाई, ये प्लस है, बराबर के साइड जाएगा तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, ये माइनस माइनस कट गया, हमारा वाई का मान हो जाएगा थ्री एक्स होगा। अब यहाँ से देखिए आपको क्या करना है, यहाँ से हम x का मान एक रखेंगे, दो रखेंगे, तीन रखेंगे, चार रखेंगे, बारी बारी से सबको रखते जाएंगे, हमारा एक रिजल्ट मिलेगा। वो रिजल्ट क्या होगा, लिखेंगे जब x बराबर एक रखते हैं यहाँ पर तो y का मान आपको क्या आएगा जी, y का मान आएगा थ्री इंटू एक्स का मान एक रखना है ना, ये आ जाएगा थ्री, ठीक है। जब x का मान हमने दो रखा तो y बराबर क्या हो जाएगा, थ्री गुना दो, यानी ये हो जाएगा छः, ठीक है। जब x का मान मैंने तीन रखा तो y का मान हो जाएगा थ्री गुना थ्री, ये हो गया नौ। जब हम x का मान चार रखते हैं तो y का मान हो जाएगा थ्री गुना चार यानी बारह। जब x का मान पाँच रखते हैं तो y बराबर थ्री गुना पाँच यानी हो जाएगा तीन पाँचे पंद्रह। समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो एक बात ध्यान देना, हमसे प्रश्न में बोला गया है कि जो एक्स वाई का मान होना चाहिए मेरे भाई वो बिलोंग करना चाहिए ए में। तो एक्स का मान एक दो तीन चार पाँच इसमें है ना, साथ में वाई का ही मान बोला है, वाई का मान हम तीन छः नौ बारह पंद्रह लाए हैं। देखो तो ये कहाँ तक हाईएस्ट मान है, चौदह तक, और हमने पंद्रह ला दिया, तो ये संभव नहीं है। ये क्या हो गया, असंभव हो गया, इसको हम लोग नहीं लिखेंगे, संभव यहीं तक है, ठीक है। तो हमारा रिलेशन क्या बना, संबंध क्या बना, एक्स में एक वाई में तीन, एक्स में दो वाई में छः, एक्स में तीन वाई में नौ, एक्स में चार वाई में बारह, एक्स में पाँच वाई में पंद्रह। लेकिन ये संभव नहीं है क्योंकि वाई का जो एक्स वाई का मान होना चाहिए एक्स लेकर चौदह के बीच ही आना चाहिए, वाई का मान ज़्यादा हो रहा है इसलिए इसको नहीं लेंगे। तो लिखेंगे हमारा जो रिलेशन बना आर, आर मतलब रिलेशन, रिलेशन मतलब संबंध, जो रिलेशन बना एक्स में एक तो वाई में तीन बना, ठीक है, एक्स में दो वाई में छः बना, एक्स में तीन वाई में नौ बना, एक्स में चार वाई में बारह बना। एक हमारा रिलेशन बन गया। जब आप रिलेशन बना लिए तो अब आपको प्रांत, सह प्रांत और परिसर ज्ञात कर देना है। लिखेंगे प्रांत, प्रांत को इंग्लिश में डोमेन बोलते हैं, इसको डी से सूचित करते हैं। प्रांत कौन होता है भाई, एक्स वाला, ये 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 सब क्या है, प्रांत है। एक्स वाला टर्म प्रांत होते हैं, एक दो तीन चार। अब इसका सह प्रांत लिखना है, हाँ प्रांत लिखिए, सह प्रांत, सह प्रांत जो होगा, जिसको को डोमेन बोलते हैं, सह प्रांत देखो क्या होता है, इसमें के सारे नंबर क्या हो जाएंगे सह प्रांत, क्योंकि हमारा x का मान चौदह तक तो होता, लेकिन y का मान यदि हम रख रहे हैं तो वो नहीं हो रहा है, तो सह प्रांत में ये पूरा आ जाएगा। सह प्रांत में क्या होगा, एक दो तीन चार डॉट डॉट कहाँ तक, ये चौदह तक हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद परिसर बोला है, परिसर उसको बोलते हैं, परिसर को इंग्लिश में रेंज बोलते हैं, इन्हें आर से सूचित करते हैं। परिसर हो जाएगा वाई वाला टर्म, ठीक है, एक्स के साथ जो रिलेशन है ना वो सारे हो जाएंगे, वो हो जाएगा तीन छः नौ बारह, ये हमारा आंसर। यही तो हमसे बोला गया था कि प्रांत बताइए, सह प्रांत बताइए और परिसर बताइए। हमने क्या किया, बता दिया। समझ में आया? कोई डाउट नहीं किसी को? प्रश्न बहुत आसान है, बस आपको ध्यान से बनाना होगा। ठीक है, तो प्रश्न संख्या एक कंप्लीट। अब प्रश्न संख्या दो को देखेंगे। दो क्या है, प्रकृत संख्याओं के समुच्चय आर बराबर x y such that y बराबर एक्स प्लस पाँच है। एक संख्या चार से कम है, एक्स जो लेना है चार से कम लेना है। एक प्रकृत संख्या है x y belongs to N द्वारा एक संबंध आर परिभाषित कीजिए। इस संबंध को पहला क्वेश्चन है कि रोस्टर रूप में इसके प्रांत और परिसर को लिखना है। आइए, जस्ट वैसा ही बनेगा जिस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर वन को भी सॉल्व किया है। क्वेश्चन नंबर टू, सबसे पहले देखिए जो रिलेशन दिया है ना उसको लिखेंगे। क्या है relation, X Y, X Y such that Y बराबर दिया है एक्स प्लस पाँच, एक्स प्लस पाँच, और इसमें दिया है कंडीशन कि एक्स जो संख्या है चार से कम है, लिख देंगे जबकि, जबकि एक्स जो होगा वो चार से कम होगा। ठीक है, एक्स का मान वही लेना है, यानी चार से कम वाला, यानी एक दो तीन लेना है। ठीक है, और ये भी ध्यान देना है जो आप एक्स वाई ले रहे हो एक एक नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या में ही आना चाहिए। ठीक है, ये भी ध्यान देना है। लिखेंगे जहाँ एक्स वाई का जो मान होगा वो बिलोंग करना चाहिए हमारा एक नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या में। तो सबसे पहले हम यहाँ बोला है कि x का जो मान होना चाहिए चार से कम, उस मान को लिख लेते हैं। तो x का मान हम क्या क्या रख सकते हैं, एक दो और तीन रख सकते हैं। चलिए अब बारी बारी से यहाँ पर रिलेशन में रखते जाएंगे, हमारा बनते जाएगा रिलेशन। जब x का मान हम एक रखते हैं तो y क्या होगा, y बराबर x की जगह रखेंगे एक और प्लस पाँच, ये हो जाएगा छः। जब x का मान रखेंगे दो, तो y बराबर क्या हो जाएगा, दो प्लस पाँच, ये हो जाएगा सात। जब x बराबर तीन रखते हैं तो y बराबर तीन प्लस पाँच, ये हो जाएगा आठ। ठीक है, तो हमारा रिलेशन क्या बना, रिलेशन क्या बना, रिलेशन बनेगा x में एक, y में छः, x में दो, y में सात, x में तीन, y में आठ। एक हमारा ये रिलेशन बन गया। अब ये रिलेशन बन गया तो आपको प्रांत, सहप्रांत और परिसर ये तीनों बताना है। तो चलिए सबसे पहले प्रांत निकालते हैं। प्रांत यानी डोमेन क्या होगा, एक्स वाला सारे हो जाएगा एक दो तीन। ठीक है, इसके बाद सहप्रांत, सहप्रांत यानी कोडोमेन क्या होगा भाई, कोडोमेन जो होगा हमारा एक्स वाला सारे नंबर हो जाते हैं। तो एक्स वाला नंबर क्या है, एक से लेकर तीन तक ही है, एक दो तीन। अब परिसर, परिसर यानी रेंज क्या होगा, वाई वाले सारे टर्म हो जाएंगे छः सात आठ। इसको रोस्टर फॉर्म में बोला था, रोस्टर फॉर्म में हमने लिख दिया। ये हो गया आपका आंसर। उम्मीद करता हूँ कि प्रश्न संख्या दो आपको समझ में आ गया होगा, अब कोई दिक्कत नहीं होगा। क्वेश्चन थ्री है कि a बराबर एक दो तीन पाँच और b बराबर चार छः नौ। A से b में एक संबंध r बराबर x comma y such that x और y का अंतर विषम है, तो x belongs to A y belongs to B द्वारा परिभाषित कीजिए कि r को रोस्टर रूप में लिखिए। देखिए प्रश्न ये है कि हमारा a से b में a और b दिया गया है और a से b में एक संबंध आपको बताना है। संबंध ये है कि x comma y such that x और y का अंतर जो होना चाहिए, ये x है ये y है, इन दोनों का जो अंतर होना चाहिए वो एक हमारा विषम संख्या होना चाहिए। अब अंतर कब निकालेंगे, हमारा एक संबंध कब बनेगा, तो जब हम a से b में क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे। ठीक है, तो जब क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो हमारा एक रिलेशन बनेगा, उस रिलेशन से फिर हम ये चेक करेंगे कि दोनों का अंतर क्या विषम है, उसी को रोस्टर रूप में लिखना है। आइए इस क्वेश्चन को बनाते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर थ्री लिखते हैं। इसमें ए बी का मान जो दिया है उसको लिख लेते हैं।
ए का जो मान है वो क्या है, एक दो तीन पाँच, एक दो तीन पाँच। और बी जो है, बी है चार छः नौ, चार छः नौ। ठीक है, सबसे पहले क्या करेंगे, हमारा एक रिलेशन दिया है ना, उस रिलेशन को पहले लिख लेते हैं। रिलेशन ये है कि x कोमा वाई जब x एवं x एवं y का अंतर y का अंतर विषम पूर्णांक है, विषम पूर्णांक है। ठीक है, चलिए तो यहाँ से ए क्रॉस बी पहले निकालते हैं। ए का मान क्या है, एक दो तीन पाँच, क्रॉस बी क्या है, चार छः नौ। अब देखो ए क्रॉस बी फाइंड करते हैं तो क्या होगा, सबसे पहले एक को चार से करेंगे, एक चार हो गया। फिर एक को छः से करेंगे, एक छः हो गया। एक को नौ से करेंगे, एक नौ हो गया। दो को चार से करेंगे, दो चार। दो को छः से करेंगे, दो छः। दो को नौ से करेंगे, दो नौ। अब क्या करेंगे, तीन को चार से करेंगे, तीन को चार से, तीन को छः से, तीन को छः से, तीन को नौ से। अब पाँच को चार से करेंगे, पाँच को छः से करेंगे और पाँच को नौ से करेंगे। ठीक है, ये देखो हमारा क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड हो गया। अब यहाँ से हमारा रिलेशन बनाना है और मान रखना है जिसका अंतर विषम हो। ठीक है, तो लिखेंगे रोस्टर रूप में लिखना है ना, रिलेशन बनाना है। देखो तो वही है, हमको आर रोस्टर रूप में लिखना है, तो इसको लिख लेते हैं। सबसे पहले एक चार, देखो तो चार में से एक घटाओगे तो तीन आएगा, या कह लो एक में से चार घटाएंगे तो माइनस तीन आएगा। तो माइनस प्लस से मतलब नहीं है, माइनस तीन हो या तीन हो वो विषम ही होता है, तो माइनस से घबराना नहीं है। ठीक है, विषम है तो लिख लेंगे, एक चार हो जाएगा, एक पाँच होगा, बिल्कुल घटाएंगे तो पाँच आएगा, एक नौ नहीं होगा, दो चार नहीं होगा, दो छः नहीं होगा, दो नौ हो जाएगा क्योंकि घटाने पर सात आ जाएगा, तीन चार होगा, तीन छः होगा, तीन नौ छः हो नहीं होगा, पाँच चार होगा, पाँच छः होगा, पाँच नौ नहीं होगा। यानी हमारा ये जो है इसका जब अंतर करेंगे तो विषम पूर्णांक के फॉर्म में आएगा। ये हमारा आंसर हो गया। इस तरह से क्वेश्चन नंबर तीन को हमें बनाना था, हम हम लोग बना लिए। अब हम चार देखते हैं। चार क्या प्रश्न है, पहले प्रश्न को पढ़ेंगे। प्रश्न चार है, आकृति दो दशमलव सात समुच्चय पी से क्यू का एक संबंध दर्शाती है। इस संबंध को समुच्चय निर्माण रूप में लिखना है और रोस्टर रूप में लिखना है। इसके प्रांत तथा परिसर भी क्या होंगे ये भी लिखना है। ये आकृति है, पहले हम आकृति को बना लेते हैं। ओहो, थोड़ा छोटा छोटा बन गया बट कोई नहीं, सही है। ये आकृति हो गया। इस आकृति में मान क्या है, पाँच छः सात, पाँच छः सात। इसमें क्या है, तीन चार पाँच, है ना। चलो जी, अब इसमें क्या है कि इससे इसका रिलेशन है, इसको इसके साथ रिलेशन है, छः को चार के साथ है, सात को पाँच के साथ है, ठीक है। तो हमें क्या दिया है, हमें ये बोला गया है कि समुच्चय पी से क्यू का एक संबंध दर्शाती है। इस संबंध को समुच्चय निर्माण रूप में और रोस्टर रूप में लिखना है। तो सबसे पहले हम समुच्चय रोस्टर रूप में लिख लेते हैं, ठीक है। लिखेंगे यदि, जो किताब में आपको दिया वही बात लिख रहे हैं, यदि आ, यदि P से Q, यदि P से Q में, यदि P से Q में, ये P है ये Q है, ये भी बात लिख लो, P से Q में संबंध हो तो हमारा रिलेशन जो बनेगा वो क्या बनेगा भाई, पाँच को तीन के साथ, तो लिखेंगे पाँच कोमा तीन, छः को चार के साथ, छः कोमा चार, सात को पाँच के साथ, सात कोमा पाँच, ठीक है। एक रिलेशन बन गया। अब इसको समुच्चय निर्माण रूप में लिखना है, तो आइए इसको लिखते हैं। हाँ, एक बात ये भी समझ लो, ये जो है ना ये रोस्टर रूप में भी हो गया, ये चीज़ रोस्टर रूप में भी हो गया, क्योंकि रोस्टर रूप में ऐसे लिखना होता है, संबंध बनाते समय हमारा रोस्टर रूप में हो गया, ये रोस्टर रूप ही है, ठीक है। अब हम क्या बनाएंगे, क्या बोला था भाई, समुच्चय निर्माण रूप। समुच्चय निर्माण रूप में क्या बनेगा, लिखेंगे कि एक्स वाई, इसको थोड़ा लिखना पड़ता है, आप लोग सेट में पढ़े थे, X comma Y such that, देखो एक्स में से वाई को माइनस करोगे तो क्या आएगा, माइनस सॉरी दो आएगा, छः में से चार करोगे दो आएगा, सात में से पाँच करोगे दो आएगा। यानी इसका रिजल्ट है कि एक्स में से वाई को जो आप माइनस करोगे तो आपका रिजल्ट दो मिलेगा। ये हो गया समुच्चय निर्माण रूप में। कहाँ से भाई, जब जब हमारा P में से Q को माइनस किया जाएगा, यानी पाँच छः सात किसमें, पाँच छः सात इसमें बिलोंग कर रहा है ना, बिलोंग टू तीन चार पाँच, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। अब आपसे क्या बोला है लास्ट में, लास्ट में बोला है कि प्रांत और परिसर बताइए। तो प्रांत क्या होगा, एक्स वाला प्रांत हो जाएगा पाँच छः सात, पाँच छः सात। परिसर, परिसर क्या हो जाएगा, परिसर हो जाएगा तीन चार पाँच, तीन चार पाँच। ये हमारा आंसर। आई होप कि आप लोग को प्रश्न संख्या चार समझ में आ गया होगा। बहुत ही आसान है, ऐसा नहीं कि बहुत कठिन है, बहुत ही आसान है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या पाँच पढ़िए एक बार। मान लीजिए कि ए बराबर एक दो तीन चार पाँच छः, मान लीजिए कि आर ए पर A comma B such that A B belongs to A संख्या ए संख्या बी को यथावत विभाजित करती है द्वारा परिभाषित एक संबंध है। आर को रोस्टर रूप में लिखिए, आर का प्रांत ज्ञात कीजिए, आर का परिसर ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है। सबसे पहले क्या करेंगे, ए से ए में एक हम संबंध निकालेंगे क्रॉस प्रोडक्ट करके, ठीक है। उसके बाद आपका क्वेश्चन है कि ए जो है ना, ए बी को क्या कर रहा है, विभाजित कर रहा है, यानी भाग दे रहा है। अब वहाँ से भाग देने के बाद आपको वैसा संख्या लिखना है जिसमें कोई शेष ना बचे, उसी को सिर्फ लिखना है। तो आइए हम उसको लिखते हैं और देखते हैं क्या होता है। प्रश्न संख्या पाँच, सबसे पहले ए का मान दिया है ना, क्या दिया है भाई, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। आपका एक रिलेशन है, रिलेशन दिया है क्या भाई, रिलेशन ये है A comma B, A comma B, A comma B belongs to A संख्या ए से विभाजित करती है। इसको लिखेंगे such that A comma B belongs to, मतलब ए और बी का जो मान होगा ए में बिलोंग करना चाहिए, बिलोंग्स टू ए, जब संख्या, जब संख्या ए संख्या बी को, बी को विभाजित करती है। ठीक है, तो यहाँ से देखिए ए कोमा बी का जो बात हुआ वो क्या हो जाएगा, बी बाटा ए, और इसमें शेष नहीं बचना चाहिए, मतलब इसमें शेष ना बचे, मतलब लास्ट में समझाएंगे, बस यहाँ पर समझ लो मैंने लिख दिया है। मतलब ए और बी का जो रोस्टर रूप में लिखने के बाद क्रॉस प्रोडक्ट करने के बाद जो ए और बी आएगा वही संख्या लिखना है रोस्टर रूप में। जब हम बी में ए से भाग दें तो उसका कोई शेष ना बचे, डायरेक्ट कट जाने वाले को ही रखना है रोस्टर रूप में। ठीक है, आइए तो सबसे पहले हम ए से ए में एक क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे। ए क्रॉस ए, ए का मान एक दो तीन चार पाँच छः क्रॉस एक दो तीन चार पाँच छः। अब यहाँ से ए क्रॉस ए बराबर एक को एक के साथ करेंगे तो एक कोमा एक, फिर एक को दो के साथ करेंगे, ऐसे ही छः तक करेंगे। ठीक है, फिर एक को तीन के साथ करेंगे, फिर एक को चार के साथ, फिर एक को पाँच के साथ, फिर एक को छः के साथ, फिर दो को सबसे कराएंगे, दो एक दो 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 तीन, अगेन दो चार दो पाँच दो छः, फिर तीन को सबसे कराएंगे, तीन एक तीन दो तीन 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 चार तीन पाँच तीन छः, फिर चार को कराएंगे सबसे, चार एक चार दो चार तीन चार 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 पाँच चार छः, फिर पाँच को एक से कराएंगे, पाँच दो पाँच तीन पाँच चार पाँच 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 छः, फिर छः को एक के साथ कराएंगे, छः एक छः दो छः तीन छः चार छः पाँच छः छः। ठीक है, ये हमने करा दिया सबसे क्रॉस प्रोडक्ट। ठीक है, अब क्रॉस प्रोडक्ट करा दिए तो अब हमको क्या करना है भाई, उसी को लिखना है। जब हम ये ए है ए बी है, यानी बी में ए से भाग देंगे तो शेष नहीं बचना चाहिए, उसी को रोस्टर रूप में लिखना है। ठीक है, तो आइए पहला क्वेश्चन रोस्टर रूप में आर को रोस्टर रूप में। क्या क्या होगा, देखो बी में एक है, ए में एक है, एक को एक से भाग देंगे तो कुछ नहीं बचेगा, यानी पूरा पूरा कट जाएगा, शेष नहीं बचना चाहिए। दो में एक से भाग देंगे ये भी आएगा, देखो ये भी आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा, छः तक तो आएगा ही आएगा। तो इसको लिख लेता हूँ, एक तीन एक चार एक पाँच एक छः। उसके बाद दो में एक से भाग देंगे तो ये तो शेष बच जाएगा, दो में दो, हाँ दो दो हो जाएगा, दो चार ये भी हो जाएगा, दो पाँच नहीं दो छः, दो छः भी हो जाएगा, दो तीन एक नहीं होगा, तीन दो तीन तीन हो जाएगा, तीन चार भी नहीं, पाँच भी नहीं, छः भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, चार चार होगा। उसके बाद पाँच पाँच होगा और लास्ट छः छः होगा, बाकी एक भी नहीं होगा जो बी में ऐसे भाग देने पर कुछ ना बचे, कुछ ना कुछ उसमें बच जाएगा, उसको न मैंने नहीं लिखा, जो नहीं बचेगा उसी को मैंने लिखा है। तो ये हमारा रोस्टर रूप में हो गया, ठीक है। अब इसका प्रांत लिखना है, दूसरा प्रांत बोला गया है, तो प्रांत क्या हो जाएगा भाई, डोमेन। प्रांत हो जाएगा यानी एक सोलह होता है, तो एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, ये प्रांत हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः। तीसरा है परिसर यानी रेंज, ये क्या होगा, ये होगा वाई वाला, एक दो तीन चार पाँच छः, और तो कोई नहीं आ रहा है, यहीं सिर्फ आ रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः, ये परिसर हो गया। तो ये था हमारा प्रश्न संख्या पाँच जो कि कंप्लीट होता है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को समझ में भी आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। प्रश्न संख्या पाँच हमारा कंप्लीट होता है। अब हम छः देखेंगे। छः क्या प्रश्न है, आर बराबर x comma x plus five such that x belong कर रहा है जीरो एक दो तीन चार पाँच द्वारा परिभाषित संबंध आर के प्रांत और परिसर ज्ञात कीजिए। ये भी बहुत आसान है। आइए सबसे पहले प्रश्न संख्या छः लिखेंगे, इसका हमें सॉल्यूशन करना है। हमें क्या दिया है, आर दिया है, आर एक रिलेशन दिया है, वो क्या दिया है, x comma x plus five such that x belong कर रहा है जीरो एक दो कहाँ तक, पाँच तक, तीन चार पाँच, ठीक है। अब देखो हमें क्या है, यहाँ पर एक कंडीशन है कि x comma x plus five और बिलोंग कर रहे है, तो आपको परिसर ज्ञात करना है और इसमें कुछ दिया तो नहीं, नहीं बस इतना ही पर है। आइए इसको बनाते हैं, बहुत ही आसान है, ऐसा नहीं कि बहुत कठिन है, ठीक है। पहले ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो हमें क्वेश्चन दिया है कि x comma x plus five, ठीक है, तो अब हमें इस प्रश्न में कहीं y दिख ही नहीं रहा, तो कैसे फिर बना पाएंगे भाई, फिर तो ये क्वेश्चन नहीं बन पाएगा। मेरे ख्याल से लगता है क्वेश्चन गलत दिया है, कुछ ना कुछ गलत है, क्योंकि दोनों जगह एक्स ही हो गया तो फिर बनेगा कैसे, किताब में शायद गलत है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक्स ना बोल करके वाई करके बना देता हूँ, ठीक है। यदि एक्स होगा तो मैं मतलब बोलता हूँ कि क्वेश्चन गलत है, मैं वाई करके बनाता हूँ, शायद आपके किताब में वाई दिया हो, ठीक है। तो इसको बनाते हैं, तो हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, y का जो मान हो जाएगा यहाँ पर y बराबर मैं रख सकता हूँ कि x प्लस फाइव, y बराबर क्या रख सकता हूँ, x प्लस फाइव, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, y बराबर x प्लस फाइव, ठीक है। अब हमें x का मान दिया है, x का मान दिया है, यहाँ पर रखते जाएंगे, y का मान अपने आप आते जाएगा। रखिए, जब x बराबर जीरो रखते हैं तो y का मान जीरो प्लस पाँच यानी पाँच होगा। जब x का मान एक रखेंगे तो y का मान x की जगह एक और प्लस पाँच रखेंगे, ये छः हो जाएगा। जब x का मान दो रखेंगे तो y बराबर दो प्लस पाँच यानी सात हो जाएगा। जब x बराबर तीन रखेंगे तो y बराबर तीन प्लस पाँच यानी आठ हो जाएगा। जब x बराबर चार रखेंगे तो y बराबर चार प्लस पाँच यानी नौ हो जाएगा। जब x बराबर पाँच रखेंगे तो y बराबर पाँच प्लस पाँच यानी दस हो जाएगा, ठीक है। ये सब आ गया। अब देखो, अब हमारा जो कंडीशन है वो क्या बनेगा, पहले तो हमें रिलेशन बताना होगा कि रिलेशन क्या बना भाई, उस रिलेशन को पहले हम लिखेंगे। तो रिलेशन जो बना है वो बनेगा x में जीरो तो y में पाँच, फिर x में एक y में छः, x में दो y में सात, x में तीन y में आठ, x में चार y में नौ, x में पाँच y में दस। ये हमारा एक रिलेशन बन गया। अब यहाँ से आपको प्रांत बताना है, तो प्रांत बताने के लिए क्या करना है, एक्स वाला सारे को लिख लेंगे, जीरो एक दो तीन चार पाँच, प्रांत हो गया। अब सह प्रांत लिखना है कि रेंज, परिसर लिखना है वाई वाला, परिसर यानी आर पाँच छः सात आठ नौ दस हो जाएगा, पाँच छः सात आठ नौ दस, आंसर। कितना आसान है, आप खुद समझ सकते हो, ठीक है। तो भी प्रश्न बहुत ही आसान था, हम लोगों ने इसको भी सॉल्व कर लिया। अब सात देखेंगे, सात प्रश्न क्या है, यहाँ आइए। संबंध आर बराबर एक्स कोमा एक्स क्यू है, ठीक है। एक संख्या दस से कम एक अभाज्य संख्या है को रोस्टर रूप में लिखना है, ठीक है, रोस्टर रूप में लिखना है। तो इसको कैसे लिखेंगे, ये भी बहुत आसान है। आइए आइए इसको बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, सबसे पहले जो दिया है उसको लिख लो, इसमें तो कुछ करना सीखना नहीं है। आर एक रिलेशन है x comma x cube such that x एक दस से कम दस से कम अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर मैं इसको बनाता हूँ और ध्यान से समझिएगा। ये एक्स एक्स क्यू है, ठीक है, एक्स एक्स क्यू है, तो अब मैं इसको कैसे बनाऊँ सोचो। तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले, ठीक है, एक्स कोमा एक्स क्यू है, तो इसको मैं स्पष्ट करने के लिए वाई लिख देता हूँ, ठीक है। या आपके क्वेश्चन में यदि यहाँ वाई लिखा रहता तो और अच्छा रहता, ठीक है। तो स्पष्ट करने के लिए मैं लिख देता हूँ कि वाई बराबर एक्स क्यू। शायद क्वेश्चन में एक्स ही होता है, यहाँ पर हम लोग को लिखना पड़ता है स्पष्ट है कि, लेकिन मैं मानता हूँ कि यहाँ पर एक्स न देकर के वाई दिया रहेगा तो बहुत बेहतर रहता, ठीक है। तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, वाई ले लेता हूँ एक्स क्यू, स्पष्ट करने के लिए, बनाने के लिए इस क्वेश्चन को। तो हमारा एक्स का मान क्या है भाई, दस से कम अभाज्य संख्या। दस से कम अभाज्य संख्या क्या होता है, अभाज्य होगा दो तीन पाँच सात, यही तो होगा दस से कम अभाज्य संख्या। अब बारी बारी एक्स में रखते जाएंगे, वाई का मान आते जाएगा। लिखेंगे जब एक्स बराबर दो तो वाई बराबर हो जाएगा दो के पावर दो तीन, ये हो जाएगा यानी आठ। जब एक्स बराबर तीन तो वाई बराबर हो जाएगा तीन के पावर तीन यानी तितली का नौ नौ तिया सत्ताईस। जब एक्स बराबर पाँच तो वाई बराबर हो जाएगा पाँच के पावर तीन यानी एक सौ पच्चीस। जब एक्स बराबर सात रखेंगे तो वाई बराबर हो जाएगा सात के पावर तीन, सात सात उनचास, उनचास सात तीन सौ तैंतालीस। ठीक है, तो हमारा जो रिलेशन बना वो क्या बना भाई, ये बना दो आठ तीन सत्ताईस, उसके बाद पाँच एक सौ पच्चीस, सात तीन सौ तैंतालीस, ये रिलेशन बन गया। अब हमें इसका क्या लिखना है, आ, कुछ लिखना है नहीं, सिर्फ रोस्टर रूप में लिखना था, लिख दिया हम, हो गया आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। अब इसका आठ नंबर देखिए, आठ नंबर है कि मान लीजिए कि ए बराबर एक्स वाई जेड और बी बराबर एक दो, तो ए से बी में संबंधों की संख्या ज्ञात कीजिए। इसका संख्या ज्ञात करना है, ये तो बहुत आसान है। देखिए सबसे पहले हमें ए बराबर दिया है एक्स वाई जेड और बी बराबर दिया है एक दो, तो हमें क्या करना है, ए से बी में संबंध के लिए संख्या ज्ञात करना है। यानी ए का जो नंबर ऑफ ए जो दिया है कितना है एक दो तीन, और नंबर ऑफ बी जो दिया है एक दो दिया है। ठीक है, समझ गए। तो यहाँ से एक फार्मूला होता है कि number of A cross B का, ये होता है number of A cross number of B. तो number of A cross B equal to number of A तीन, नंबर ऑफ बी दो, तो number of A cross B बराबर हो जाएगा छः। ये हमारा आंसर। ठीक है, कितना हो जाएगा छः। लेकिन number of A cross B छः है, हमें क्या बताना है भाई, संबंधों की संख्या। तो संबंधों की संख्या के लिए क्या करेंगे, एक फार्मूला होता है संबंधों की संख्या। संबंधों की संख्या बताने के लिए टू के पावर एन होता है, ये होता है एन। तो यहाँ से क्या कर देंगे, टू के पावर छः रख देंगे, two into two into two into two into two, कितना जाएगा सिक्सटी फोर यानी चौंसठ। गुना करो, दो दूनी के चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, दूनी बत्तीस, दूनी चौंसठ। ये हमारा आंसर हो गया। समझ में आया, किसी को दिक्कत तो नहीं है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। मान लीजिए कि आर जेड पर आर बराबर A comma B such that A B belong कर रहा है एक जेड मतलब इंटीजर में, ए माइनस बी का पूर्णांक है, द्वारा परिभाषित एक संबंध है, आर के प्रांत और परिसर ज्ञात कीजिए। आसान है, ध्यान से देखिएगा।
सबसे पहले एक हमारा जो जेड है वो क्या है, जेड एक हमारा एक पूर्णांक होता है। जेड क्या होता है, पूर्णांक होता है, समझिएगा। तो पूर्णांक कैसे होता है भाई, पूर्णांक को मैं लिख ही देता हूँ। ये जीरो, राइट साइड जाएंगे तो प्लस वाला मिलेगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ऐसे ही डॉट डॉट इन्फिनाइट तक जाएगा, ठीक है। इधर माइनस वन माइनस दो माइनस तीन डॉट डॉट माइनस इन्फिनाइट तक जाएगा जाएगा। अब देखो यहाँ पर एक रिलेशन है, रिलेशन क्या है, ए से बी में, ए से बी में एक रिलेशन है such that A comma B belongs to Z कर रहा है, तो हमें जब ए से बी में माइनस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा भाई, ए से बी माइनस करेंगे तो हमारा एक पूर्णांक होना चाहिए, ए माइनस बी मतलब जेड यानी पूर्णांक होना चाहिए। तो जब मैं ए का मान एक लेता हूँ, ए का मान एक लिया और बी का मान मैंने दो लिया, तो ए में से बी करेंगे तो क्या मिलेगा, ए माइनस बी करेंगे तो एक माइनस दो बराबर माइनस एक मिल गया। ऐसे ही कोई भी नंबर करोगे तो हमारा हमेशा एक पूर्णांक ही मिलने वाला है, या तो धन में या ऋण में। तो मैं बोल सकता हूँ कि माइनस एक जो है ना वो एक बिलोंग कर रहा है एक पूर्णांक में। तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि जो भी इसका डोमेन होगा, डोमेन यानी प्रांत, जो भी इसका प्रांत होगा वो सारे क्या होंगे, एक पूर्णांक ही होगा। या इसका बोल दो परिसर यानी रेंज, परिसर भी जो होगा एक पूर्णांक ही होगा, क्योंकि कहीं से आप माइनस प्लस करोगे वो हमेशा एक पूर्णांक ही आने वाला है। तो इसका डोमेन भी पूर्णांक होगा और रेंज भी पूर्णांक ही होगा। ये हमारा आंसर। इसी के साथ हमारा Prashnavali 2.2 कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आया होगा। कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट, कोई दिक्कत हो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो और अपने दोस्तों में जितना हो सके शेयर करना, क्योंकि आप ही को सपोर्ट करना है मेरे भाई। मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.